दामराम जी सभी को दीब बुटी क्लेक्शन में आपका एक वार फिर से आधिक स्वागत है तो जी आज दिखाऊंगी कोटन के बूस्प्रिंट के और कोटन के जबरदस्त चोली वाला डिजाइन है जी गणा जबरदस्त है बहुत सुंदर सूट है और गर्मी का कती तोफा आ लाइक जरूर कर दियो और जो भी चैनल पर पहली बार आई है जी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यह देखो जी अपना क्लेक्शन है सूट कती एक नंबर के कती एंडी है फ्लावर प्रिंट में जबरदस्त डिमांड है और प्योर कोटन में रहेगा जी यह द जाएं देखना जी बुरू स्प्रिंट का है कुछ हुतर रहेगा नहीं इसका ना कच्छा लेकरता ना कुछ और कती जाम साथना कितनी साइनिंग वाला कपड़ा है जबरदस्त यह देखो जी सारे में उपर तो रहेंगे छोटे फ्लावर बना रखे हैं बुरू दूपा जागा एक बाजू यह दर है एक वो अगे पूरा आलो और सूट रहेंगा और यह रहेंगा इसका दूपट्टा यह सूटी पिक देखो आप इतना है मैं दूपट्टा कोल दूँँ यह आजएगा कती सुन्दर साथ फूल प्योर के साथ और यह रहेगा पूरा जोली परखे ना अपना प्रस्प्रिंट वन वा गएगा शोटसा फ्लावर घूआ डट ऐसके इसमे बुपट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्र सब्सक्राइब Remk इंजब वाड़ीचि रवराची हे तरॲफन सूट है और लुक देखना आप सूट की बनने के बाद कितनी आच्छी आएगी और भी पहुंचने के बाद कमेंट करके जुरूर बताना आपने मेरा क्लेक्शन कैसा लगा आपका सूट कैसा बने और जिसने अगर क्या नहीं ऑब्जेक्शन ना हो नहीं तो फोटो डाल दिया ये इसका दूपटा वो एब्रू स्प्रिंट का एवी सा लुक है ये देखो कतीफूल कलर है जिसका लाइट पिस्ता ये देखो लाइट पिस्ता कलर है सेम रेट सेम डिजाइन आलो और जाम का कपड़ा है और ये तीन कलर के साथ आपने ये अभलेबल हो जाएगा एक ये देखो इसको कलर देखो जी कौन सा बुलोगे आप ना ये ओफ वाइट है और ना ये दर ये सेड़ है अलग सी ये सेड़ है ये इसका दूपटा रहेगा ये इसमें पूरा जोड़ी पवरे का जाएगा आप मोडल की पिका जाएगी सेम एज इस आपका सूट रेडी हो जाएगा वह रेट है जी सिरफ और सिरफ तेरा सोर्वे फ्री सीपिंग के साथ आपके गर एक डिजाइन रहेगा जी है कुछती है एक नमबर का एंडी जबर गर जोली में रहेगा ये डिजाइन कटी एक नमबर की नई इक लेक्षन है नया डिजाइन और इसकी लेंथ बन जाएगी जी च्याड़ी स्रेडी मुडने के बाद च्याड़ी सिसकी लेंथ है माक लिया क्योंकि ये एक सैट बेबे पूरा लेगी गर्म कोई बान पेटी होगी तो पूरा ये सैट ठालेगी थी एक उसने उसकी लेंथ मापी थी मैंने च्याड़ी सिसका रेड़ी हो जाएगा और ये चोली रहेगी जीतनी उपर नीचे बोडर आएगा उपर चोली है मी जितनी ये लाइन है ना प्रिंटिंग की सारे उपर गोटा पट्टी का काम है और ये आजाएंगी साइड में बाजू बीच में रहेंगे छोटे बूटे निच्छा आजाएगा जी गेरे पर ये वाला एंब्रोएडरी मीरर वरक एंब्रोएडरी वरक और ये प्रिंट का बोडर निच्छा इस पर बोडर का उपर गोटा पट्टी की लाइन लगा रहें ये बाजू का डिजाइन है और सेम बाजू और सेम चोली अपने उपर विया जाओ वह उपर बन जाएगा निच्छे ये बोडर आ जाएगा ये बाजू का ठीक है सेम डिजाइन सेम सारा चो और यह रहे जी जिए सकी बोटम का कपड़ा नू एक दम मड़ाई है कटवी मजोय जो पौणे तीन मीटर लखड़ेगा तीन मीटर कर देमैं हैं पिर भी पौणे तीन कूँग जो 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 मसलीन टाइप ढूपट्टा है कहीं भी डाललो और यह डिजिटल प्रिंट के साथ इसमें यह इस तरह प्रिंट आएगा पूरा लंबा चोड़ा साइज है कैसे भी कैरी कर लेना आप गलर कंट्रास्ट भी गजब की मैचिंग में वाइन कलर के साथ ग्रीन करिंग सी सेड़े में दी कलर की यह आजाएगी जी सूट की लूप अगर आपने जो पसंद होना अगर इसमें कुछ समझ में आया तो फोटो डाल दूंगे मैं कोई दिक्कत नहीं देगी आपको चैर कलर मिलेंगे चैरों कलर की फोटो आपको मिल जाएगी ठीक है यह सूट की लूप देख लिए और इसका रेट भी है सिरफ और सिरफ ग्यार सो में यह आपके गर पे पहुंच जाएगा जी ग्यारा सोर पे आप पेमेंट करो सूट आपके गर इब इसके कलर देखो कलर कती च्यारों मस्त हैं मस्तरड सेड है यह वाड़ा उपर चली पवरक है कमीज बोटम और यह दूपट्टा दसल के साथ यह वाड़ी सूटी पिक सिरफ और सिरफ ग्यारा सोर पे रेट देखो जी कितने रिजनेबल हैं और कपड़ा देखोगे ना आपकती मन खुछ हो जाएगा जैसा बताया जाएगा वैसा ही सूट आपको गर पे मिल जाएगा ऐसी बात नहीं होगी अपने पास बताएंगे कुछ और बेज़ेंगे कु स्टमर है उन से आप पूछ सकते हो क्योंकि कईया के तर इस्तेदार भी है वो नहीं ने बचारे नों पूछ है उनके बहुत सुत्रे सूटा है तो जी हमने फलाना पलिया था दकड़ा पलिया था देखो मैं और किसी की भी जिम्यवार नहीं हूँ ठीक है और क्या कर रहा है क्या कुछ नहीं कर रहा है वो भी अगला जिम्यवार है बगवान से डुरके हम ऐसा काम दिल्कुल भी नहीं करके यह देखो मैं रूम कलर है बहुती सुंदर यह कमीज बोटम और यह दुपट्टा प्रिंटिंग देख लिए हो कितनी गजब्की है और बही कपड़ा तो ए दरुदर भी डवसके हैं फाइन क्वालिटी का कपड़ा फाइन क्वालिटी का डिजाइन सिरफ और सिरफ 1100 रुपे में आपके गड़ तो जी क्लेक्शन कैसा लगा आपने कोमेंट बोक्स में जरूर बताना और बही जल अपने इतने सुत्रे-सुत्रे आप कोमेंट परो बहुत मन खुस हो भी इसी से हमारा ओसला फजाई हो है आपका कुछ मीजाता भी आमें थोड़ा सा ओसला मिल जाब आमारे वीवर कितने अच्छे हैं भी आम कैसा दिखाते हैं वो उनको पसंद आता है या नहीं आता है बस ये थोड़ा मन को तसलि है तो जी इसी तरह आप फिर मिलेंगे नहीं वीडियों के साथ प्राम राम जी